यह Lal kila है और बहुत बड़ी और बहुत बेहतरीन है। देख सकते हैं ये अंदर की ओर है। चलिए देखते हैं क्या क्या है, किस तरह से है। ये देख सकते हैं चारों तरफ काफ़ी ऊंची और बहुत ही खूबसूरत है। लोग यहाँ पर बहुत दूर दूर से आते हैं घूमने के लिए। यहाँ देख सकते हैं छोटी सी मार्केट लगी हुई है इसके अंदर और लोग काफ़ी खुशीपूर्वक यहाँ पर आते हैं, घूमते हैं, अपने ज़रूरतमंद की चीज़ों को यहाँ पर ख़रीदते हैं, क्योंकि रेट भी बिल्कुल अच्छी होती है और जो चीज़ होती है बिल्कुल अच्छी क्वालिटी का मिलती है यहाँ पर। ये आप देख सकते हैं दोनों साइड टोपी, कैप वगैरह, लेडीज़ का, जेंट्स का, तरह तरह की चीज़ें यहाँ पर मिलती है, अवेलेबल है। और लोग तरह तरह के लोग आते हैं, बहुत दूर दूर से यहाँ पर लोग आते हैं, विदेशों से भी यहाँ पर लोग आते हैं घूमने के लिए, देखने के लिए, क्योंकि Lal kila बहुत ही फेमस जगह है दिल्ली का। और इधर आप देख सकते हैं किस तरह से चीज़ें बिक रही है, मिल रही है। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही बढ़िया चीज़ यहाँ पर अवेलेबल है। लोग काफ़ी खुशीपूर्वक यहाँ पर इसलिए घूमते हैं क्योंकि यहाँ का नज़ारा ही बहुत ही अलग सा है, बहुत ही अलग सा है और बहुत ही बड़ी है। Lal kila अंदर आप जाइएगा तो बहुत ही बड़ी नज़र आएगी। चलिए आगे की ओर देखता हूँ, चलता हूँ, देखता हूँ क्या किस तरह से है। इधर आप देख सकते हैं कपड़े वगैरह, तरह तरह की चित्र, कला चित्र यहाँ पर अवेलेबल है। इधर आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी है, आपको घूमने में टाइम लग जाएगी, बहुत बड़ी है। और यहाँ पर घूमने के लिए काफ़ी अच्छी जगह है और शांति फील होती है। यहाँ पर आने से ही आपको मन बिल्कुल खुशी फील होगी, क्योंकि जगह ही ऐसा है, बहुत ही बढ़िया जगह है। और पार्क है तरह तरह के यहाँ पर, और यहाँ पर लोग आते हैं, आराम करते हैं, घूमते हैं। तरह तरह की चीज़ है यहाँ पर। जितने भी पुराने ज़माने के जो लोग रहते थे उनकी तरह तरह की चित्र है, म्यूज़ियम है यहाँ पर रखी गई है। हालांकि म्यूज़ियम 4 बजे के बाद बंद कर दी गई है। एक्चुअली अभी तो शाम की वक्त है, म्यूज़ियम बंद हो गई है, जिसके कारण म्यूज़ियम में नहीं जा सका। ठीक है, आगे बाहर की ओर देखता हूँ किस तरह से क्या है। पब्लिक आप देख सकते हैं किस तरह से काफ़ी ऊंची और काफ़ी बड़ी, आप देख सकते हैं कि किस तरह से बनाई गई है, किस तरह से लोग अपने हुनर के साथ बनाए गए हैं। जितने भी Lal kila में स्थित मीनार है और जितने भी बनाए गए ईंट के थ्रू, बहुत ही बढ़िया, काफ़ी बेहतरीन और मेहनत से बनाई गई है। इधर आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत जगह है, बहुत ही अच्छी नज़ारा है। ये देख सकते हैं हरी भरी है, पेड़ पौधे हैं और पक्षी भी काफ़ी सुंदर सुंदर आवाज़ निकालती रहती है। इधर आप देख सकते हैं दीवान आज़म, बहुत ही बेहतरीन। और पब्लिक को आप देख सकते हैं किस तरह से ये कांच है, कांच के इसके ढक दिया गया है। इधर आप देख सकते हैं किस तरह से काफ़ी बड़ी और बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया नज़ारा है। चारों तरफ आप देख सकते हैं किस तरह से है। अगर कभी टाइम मिले तो आप घूम सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है, take care, thank you my dear friends.